Hello my beautiful friends, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope बहुत ज़्यादा अच्छे होंगे। आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए ये जीरो और एक नंबर साइज के kanha ji के लिए जो है बहुत ही प्यारी सी दो रंगों की ड्रेस लेके आई हूँ। बहुत आसान है इस ड्रेस को बनाना, beginners भी जो है बहुत आसानी से बना सकते हैं। इस ड्रेस को बनाने के लिए जो है मैंने डबल क्रोशिया स्टिच यूज किया है, सिंगल क्रोशिया स्टिच यूज किया है और ट्रिपल क्रोशिया स्टिच यूज किया है। और इस ड्रेस को जो है मैंने ये 2.5 mm के क्रोशिया हुक से बनाया है। और इसके लिए जो मैंने धागा यूज किया है वो इस तरह का जो ये मोटा वाला शाइनी थ्री प्लाई वूल होती है, ये देखिए इस तरह से, तो इस तरह का धागा जो है मैंने यूज किया है, ये देखिए। तो आप जो है इस ड्रेस को जो है बहुत आसानी से बना सकते हैं। इस ड्रेस को बनाने में टाइम भी आपका कम लगेगा। ये जो है मैंने जीरो और एक नंबर साइज के kanha ji के लिए बनाई है। अगर आपको ये जीरो नंबर के kanha ji के लिए जो है घेरा इसका ज्यादा बड़ा लग रहा है तो जहां पर मैंने ये डबल क्रोशिया स्टिच यूज किया है ना, वहां पे आप सिंगल क्रोशिया या हाफ डबल क्रोशिया यूज कर सकते हैं। और जहां पे मैंने ये ट्रिपल क्रोशिया स्टिच यूज किया है वहां पे आप डबल क्रोशिया स्टिच यूज कर सकते हैं और सिंगल क्रोशिया की जगह सिंगल क्रोशिया ही यूज करें। तो इस तरह से जो है आपका घेरा जो है ये कम हो जाएगा। तो चलिए जल्दी से जो है ये kanha ji की प्यारी सी ड्रेस जो है बनाना स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं या मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, इंस्टा पे मुझे फॉलो करें, मेरा फेसबुक पेज लाइक करें। इन सभी का लिंक जो है मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। तो चलिए जल्दी से जो है kanha ji की ये प्यारी सी दो रंगों की ड्रेस जो है बनाना स्टार्ट करते हैं। मैंने इस ड्रेस की चोली बना ली है, इसकी वीडियो ऑलरेडी मेरे चैनल पे अपलोडेड है, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप वहां से चोली ये बना लें। तो नेक्स्ट जो है हम इसका घेरा बनाना स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ स्लीव्स के नीचे से जो है हमने इसका घेरा बनाना स्टार्ट करना है। तो ये देखिए, तो यहाँ पे सबसे पहले हमने एक, दो और तीन, तीन चेन लेनी है और सेम इसी जगह पे जहां से हमने चेन लेना स्टार्ट की है सेम उसी जगह पे जो है हमने डबल क्रोशिया बनाना है। तो ये दो डबल क्रोशिया हो गए। अब नेक्स्ट चेन पे जो है स्टिच पे जो है हम एक बार डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक डबल क्रोशिया। अब नेक्स्ट स्टिच पे जो है हम दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये एक बार हो गया, एक बार सेम इसी जगह पे और बना लेते हैं दो डबल क्रोशिया। अब नेक्स्ट स्टिच पे जो है हम एक बार डबल क्रोशिया बनाएंगे, इस राउंड में जो है हमने पहले दो बार जो है डबल क्रोशिया बनाने हैं, फिर हमने एक बार डबल क्रोशिया बनाना है। तो यहाँ पे हमने एक बार डबल क्रोशिया बनाया। अब नेक्स्ट में जो है हम दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये एक बार हो गया, सेम इसी जगह पे एक बार और बना लेते हैं दो डबल क्रोशिया, ये इस तरह से। अब नेक्स्ट में जो है हम एक बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक बार जो है हमने दो डबल क्रोशिया बनाने हैं सेम ही स्टिच पे, फिर नेक्स्ट में एक बनाएंगे, फिर उससे नेक्स्ट में दो, फिर एक, फिर दो, फिर एक, फिर दो। तो इसी तरह से जो है आप ये पूरा राउंड कंप्लीट कर लें। राउंड कंप्लीट करने के बाद इसको स्टार्टिंग में जो हमने तीन चेन ली थी उसकी थर्ड चेन पे जो है हमने इसको स्लिप स्टिच से ज्वाइन कर देना है। अब एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः चेन लेनी है। जो ये हमने छह चेन ली हैं, तीन जो है हमने डबल क्रोशिया की हाइट के लिए ली है और तीन जो है चेन स्पेस के लिए। तो छह चेन लेने के बाद नेक्स्ट वाला जो है हम डबल क्रोशिया स्किप करेंगे और उससे नेक्स्ट वाले डबल क्रोशिया पे डबल क्रोशिया बनाएंगे, ये इस तरह से। फिर एक, दो, तीन, तीन चेन लेंगे, नेक्स्ट वाला स्टिच स्किप करेंगे, उससे नेक्स्ट वाले पे जो है हमने डबल क्रोशिया बनाना है। तीन चेन लेनी है, एक स्टिच करके जो है उससे नेक्स्ट वाले पे जो है हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। अब यहाँ तीन चेन ले ली, अब नेक्स्ट वाला ये वाला स्टिच जो है स्किप करेंगे, उससे नेक्स्ट वाले स्टिच पे जो है हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर से हमने तीन चेन लेनी है, ये एक, दो, तीन। फिर नेक्स्ट वाला स्टिच जहां पे हमने डबल क्रोशिया बनाया था उससे नेक्स्ट वाला स्टिच जो है स्किप कर देंगे और उससे नेक्स्ट वाले स्टिच पे जो है हम डबल क्रोशिया बना लेंगे। तीन चेन डबल क्रोशिया, तीन चेन डबल क्रोशिया और बीच में एक एक स्टिच जो है स्किप करना है। तो ये इस तरह से लूप आएगा। तो इसी तरह से जो है आप ये पूरा राउंड कंप्लीट कर लें। राउंड कंप्लीट करने के बाद यहाँ पे लास्ट में मैंने डबल क्रोशिया बनाया, फिर तीन चेन ली। अब ये लास्ट वाला स्टिच जो है हम स्किप कर देंगे और इसको हमने जो ये स्टार्टिंग में चेन ली थी उसकी थर्ड चेन पे जो है हम इसको स्लिप स्टिच के साथ ज्वाइन कर देंगे, ये इस तरह से। तो ये जो हमारे पास ये होल आए हैं ये हमारे पास इवन नंबर में आने चाहिए। तो ये हमारे पास देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, बारह आए हैं। तो अब देखिए नेक्स्ट हमने क्या करना है। अब नेक्स्ट देखिए हमने क्या करना है, एक, दो, तीन, तीन चेन लेनी है। और ये जो हमारे पास ये देखिए चेन स्पेस आया है, ये देखिए ये वाले जो होल हमारे पास आए हैं इसमें हमने ये वर्क करना है और ये इवन नंबर में ही हमारे पास होने चाहिए। तो यहाँ पर ये देखिए सबसे पहले हम एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। धागे को थोड़ा लूज रखेंगे, लंबा सा जो है हमने इसको बनाना है। तो ये इस तरह से डबल क्रोशिया आएगा, तो इस तरह से एक बीच में स्पेस आ जाएगा। अब धागे को थोड़ा हम खींचेंगे इस तरह से, क्रोशिया पे धागा लेंगे। अब ये जो हमने डबल क्रोशिया बनाया था, इस डबल क्रोशिया के ऊपर इस तरह से धागा लेके आएंगे हम। ये एक बार लेंगे, दो बार धागा लेंगे, तीन बार धागा लेंगे और चार बार धागा लेंगे। इस तरह से धागा लेंगे। इन सभी को जो है हम एक साथ निकाल देंगे, ये इस तरह से लॉक कर देंगे और बीच में एक चेन ले लेंगे, ये इस तरह से। अब नेक्स्ट वाले लूप पे आएंगे हम। ये देखिए, ये जो हमने लूप बनाए थे तीन की चेन लेकर, इस पे सबसे पहले हमने डबल क्रोशिया बनाना है। ये इस तरह से धागे को थोड़ा लूज रखेंगे। अब ये जो डबल क्रोशिया हमने बनाया है, ये देखिए मैं नजदीक से दिखाती हूँ। ये जो ये वाला डबल क्रोशिया है, इसके ऊपर इस तरह से हम क्रोशिया ऊपर से धागा लेके आएंगे। एक बार, दो बार, तीन बार और चार बार। चार बार इस तरह से धागा जो है हम लेके आएंगे। फिर इन सभी को एक साथ निकाल देंगे, लॉक कर देंगे और एक चेन ले लेंगे। अब नेक्स्ट वाले लूप पे आएंगे। ये देखिए, ये जो हमने लूप बनाए थे, इसी लूप पे जो है हमने सबसे पहले एक डबल क्रोशिया बनाना है, ये इस तरह से। और सेम उसी डबल क्रोशिया के ऊपर जो हमने डबल क्रोशिया बनाया, इसी डबल क्रोशिया के ऊपर चार बार धागा लपेट के आएंगे। ये एक बार हो गया, दो बार हो गया, तीन बार हो गया और चार बार हो गया, इस तरह से। अब इन सभी को हम एक साथ निकाल देंगे, लॉक करेंगे और एक चेन लेंगे। अब नेक्स्ट वाले जो ये वाला लूप है, उस लूप पे जो है हमने डबल क्रोशिया बनाना है, ये इस तरह से। फिर उसी डबल क्रोशिया के ऊपर जो है हमने इस तरह से चार बार धागा लेकर जो है पफ स्टिच बनाना है। तो ये इस तरह से आएगा, ये देखिए, ये देखिए इस तरह से। तो इसी तरह से जो है आप ये पूरा राउंड कंप्लीट कर लें। राउंड कंप्लीट करने के बाद यहाँ लास्ट वाले, ये देखिए, उस पर मैंने डबल क्रोशिया बना के पफ स्टिच किया। अब ये जो मैंने फर्स्ट वाला पफ बनाया था, इसके बिल्कुल ऊपर जो है हमने इसको स्लिप स्टिच के साथ ज्वाइन कर देना है, इस तरह से। अब ये वाला धागा जो है हम इसी तरह से रहने देंगे और दूसरा धागा जो है हम इसमें ज्वाइन कर लेंगे। तो यहाँ पे सेम इसी जगह पे जो है हम दूसरा धागा जो है ज्वाइन कर लेंगे, इस तरह से इसको ज्वाइन कर लेते हैं स्लिप स्टिच से। धागे को खींच लेंगे।
अब सेम इसी जगह पे जो है हम एक चेन लेंगे। अब एक, दो, तीन, चार, पांच, पांच चेन लेकर दो पफ के बीच में जो स्पेस है, ये देखिए ये वाला पफ और ये वाला पफ, इन दोनों के बीच का जो स्पेस है वहां पे हमने सिंगल क्रोशिया करना है। और ये जो हमने एक चेन ली थी ये भी हमने सिंगल क्रोशिया की हाइट की ली थी। अब फिर से एक, दो, तीन, चार, पांच, पांच चेन लेंगे और दो पफ के बीच में, ये देखिए ये वाला पफ और ये वाला पफ, इन दोनों के बीच का जो स्पेस है वहां पे हम सिंगल क्रोशिया कर देंगे। फिर एक, दो, तीन, चार, पांच, पांच चेन लेंगे और दो पफ के बीच में जो है सिंगल क्रोशिया। फिर से एक, दो, तीन, चार, पांच, पांच चेन लेंगे और दो पफ के बीच में जो है हम सिंगल क्रोशिया कर देंगे। ये इस तरह से आएगा, ये देखिए इस तरह से ये लूप आएंगे। पांच चेन लेनी है, सिंगल क्रोशिया, पांच चेन सिंगल क्रोशिया, पांच चेन सिंगल क्रोशिया। तो इसी तरह से जो है आप ये राउंड कंप्लीट कर लें। राउंड कंप्लीट करने के बाद यहाँ पे देखिए स्टार्टिंग में जो हमने एक चेन ली थी उस चेन पे जो है हमने, जिसको हमने सिंगल क्रोशिया के उसमें लिया था, तो उसी पे जो है हमने इसको स्लिप स्टिच के साथ ज्वाइन कर देना है। अब ये वाला धागा छोड़ देंगे और व्हाइट वाला धागा जो है हम ले लेंगे। तो व्हाइट वाले धागे से जो है इस जो हमने ये सिंगल क्रोशिया किया था, जो से ए हमने ये एक चेन ली थी, उसी पे जो है हमने इसको ज्वाइन करना है इस तरह से। फिर एक चेन लेकर जो है हमने सेम इसी जगह पे जो है सिंगल क्रोशिया कर देना है, सिंगल क्रोशिया। फिर एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, छह चेन लेंगे और नेक्स्ट जो हमारा सिंगल क्रोशिया है उस सिंगल क्रोशिया के ऊपर जो है हमने सिंगल क्रोशिया कर देना है, ये इस तरह से। फिर एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, छह चेन लेंगे और सिंगल क्रोशिया के ऊपर जो है हम सिंगल क्रोशिया कर देंगे इस तरह से। सिंगल क्रोशिया के ऊपर सिंगल क्रोशिया करना है और साथ में हमने छह चेन लेनी है। पहले जो है हमने पांच चेन ली थी, अब जो है हम छह चेन लेंगे, चार, पांच, छह, छह चेन लेकर सिंगल क्रोशिया के ऊपर जो है सिंगल क्रोशिया कर देंगे। ये देखिए ये सिंगल क्रोशिया है, इसके ऊपर जो है हम सिंगल क्रोशिया कर देंगे। तो ये इस तरह से आएगा, छह चेन सिंगल क्रोशिया, छह चेन सिंगल क्रोशिया। तो इसी तरह से जो है आप ये राउंड कंप्लीट कर लें।
राउंड कंप्लीट करने के बाद यहाँ पे लास्ट में हमने छह चेन बनाई और ये जो स्टार्टिंग में हमने सिंगल क्रोशिया बनाया था, इस सिंगल क्रोशिया पे जो है हमने इसको स्लिप स्टिच के साथ ज्वाइन कर देना है। अब जो हम अपना वर्क करेंगे वो यहाँ पे ये देखिए जो हमने ये लूप्स बनाए थे, छह चेन सिंगल क्रोशिया, छह चेन सिंगल क्रोशिया, तो इस पे जो है अब आप अपना वर्क करेंगे। तो फर्स्ट वाले लूप पे जो है सबसे पहले हमने येलो कलर पे से जो है यहाँ पे स्लिप स्टिच कर देना है। अब एक, दो, तीन, चार, चार चेन लेंगे और ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे। ये देखिए इस तरह से crochet पे धागा लेंगे, फिर दूसरी बार भी crochet पे धागा लेंगे, इस तरह से धागे को लेके आएंगे, फर्स्ट के दो निकालेंगे, फिर दो निकालेंगे और लास्ट में जो बचते हैं उनको भी हम निकाल देंगे। फिर से ये देखिए दो बार crochet पे धागा लेंगे, फर्स्ट के दो निकालेंगे, फिर दो निकालेंगे, फिर दो निकालेंगे, ये इस तरह से। ट्रिपल क्रोशिया में जो है हम दो बार धागा लेते हैं, डबल क्रोशिया में हम एक ही बार जो है धागा लेंगे और ट्रिपल क्रोशिया में जो है हम दो बार इस तरह से crochet पे धागा लेंगे और ट्रिपल क्रोशिया बना देंगे। ये इस तरह से दो दो जो है हमने लूप निकालते जाना है। तो इसी तरह से जो है पंद्रह ट्रिपल क्रोशिया आप इस लूप में बना लें, ये इस तरह से। तो पंद्रह बार जो है इस तरह से ट्रिपल क्रोशिया बना लें। तो ये देखिए पंद्रह बार जो है मैंने यहाँ पे ये ट्रिपल क्रोशिया बना लिया। अब एक चेन लेंगे। अब नेक्स्ट वाला ये लूप है जो है ना उसको हमने स्किप कर देना है, इस पे हमने वर्क नहीं करना है। और उससे नेक्स्ट वाले लूप पे इसको स्किप कर देंगे, एक जो है हम छोड़ देंगे, उससे नेक्स्ट वाले पे जो है हम यहाँ पे ट्रिपल क्रोशिया बना लेंगे। एक लूप छोड़ के जो है हमने ट्रिपल क्रोशिया बनाना है। तो यहाँ पे भी जो है इस पे हमने पंद्रह बार ट्रिपल क्रोशिया बनाना है। हमारे पास ये बारह लूप आए थे, तो इसमें जो है हमने एक एक लूप छोड़ के जो है ट्रिपल क्रोशिया बनाना है पंद्रह बार, और बीच में जो है हमने एक चेन लेनी है इस तरह से। तो इसी तरह से जो है आपने ये पूरा राउंड कंप्लीट कर लेना है। इसमें हमने बनाना है, फिर नेक्स्ट वाला हमने छोड़ देना है, फिर नेक्स्ट में बनाएंगे, नेक्स्ट वाला छोड़ेंगे, नेक्स्ट पे बनाएंगे, नेक्स्ट वाला छोड़ देंगे, इस तरह से। तो इसी तरह से जो है आप ये राउंड कंप्लीट कर लें। राउंड कंप्लीट करने के बाद इसको स्टार्टिंग में जो हमने चार चेन ली थी उसकी फोर्थ चेन पे जो है हमने स्लिप स्टिच से ज्वाइन कर देना है। अब एक चेन लेकर जो है ये येलो वाला धागा जो है हम यहाँ पे कट कर देंगे। तो देखिए अब हमने क्या करना है, ये जो हमने ट्रिपल क्रोशिया बनाए थे इसके बीच में जो है यहाँ पे हमने इसको सबसे पहले व्हाइट कलर के धागे को ज्वाइन कर लेना है। ये देखिए इस तरह से यहाँ पे इसको हमने ज्वाइन कर लिया। अब एक, दो, तीन, तीन चेन लेंगे, एक स्टिच स्किप करेंगे, नेक्स्ट वाले पे जो है हम सिंगल क्रोशिया बनाएंगे।
फिर एक, दो, तीन, तीन चेन लेंगे, नेक्स्ट को स्किप करेंगे, उससे नेक्स्ट वाले पे जो है सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। फिर एक, दो, तीन, तीन चेन लेंगे, नेक्स्ट को स्किप करेंगे, उससे नेक्स्ट पे जो है सिंगल क्रोशिया, एक स्टिच छोड़ के जो है हमने सिंगल क्रोशिया करना है और तीन चेन लेनी है। तीन चेन ले ली, इसको स्किप करेंगे, नेक्स्ट वाले पे सिंगल क्रोशिया, फिर एक, दो, तीन, तीन चेन लेंगे, नेक्स्ट को स्किप करेंगे, उससे नेक्स्ट पे जो है सिंगल क्रोशिया, फिर एक, दो, तीन, तीन चेन लेंगे, नेक्स्ट को स्किप करेंगे, उससे नेक्स्ट वाले पे जो है सिंगल क्रोशिया, फिर एक, दो, तीन, तीन चेन लेंगे, नेक्स्ट को स्किप करेंगे, उससे नेक्स्ट वाले स्टिच पे जो है सिंगल क्रोशिया, ये इस तरह से। तो ये इस तरह से आएगा। एक एक स्टिच छोड़ के जो है हमने सिंगल क्रोशिया करना है और बीच में तीन की चेन लेनी है। अब देखिए क्या करेंगे, ये जो हमने व्हाइट कलर से जो है छह, अ, चेन ली थी इसको भी हम साथ में लेंगे और यहाँ पे जो हमने एक चेन ली थी उसको भी, इन दोनों को साथ में लेकर जो है हम यहाँ पे सिंगल क्रोशिया कर देंगे, ये इस तरह से। अब नेक्स्ट वाली कली पे आएंगे, ये इस पे सबसे पहले हम सिंगल क्रोशिया कर लेंगे, फिर एक, दो, तीन, तीन चेन लेंगे, नेक्स्ट स्किप करेंगे, उससे नेक्स्ट पे जो है हम सिंगल क्रोशिया, फिर एक, दो, तीन चेन लेकर नेक्स्ट को स्किप करेंगे, उससे नेक्स्ट पे जो है सिंगल क्रोशिया करेंगे, ये इस तरह से। तो ये इस तरह से आएगा। ये देखिए तीन चेन लेनी है, एक छोड़ के सिंगल क्रोशिया करना है। तो इसी तरह से जो है आप ये पूरा राउंड कंप्लीट कर लें। राउंड कंप्लीट करने के बाद इसको स्टार्टिंग में जो हमने सिंगल क्रोशिया बनाया था उस पे हमने इसको स्लिप स्टिच के साथ ज्वाइन कर देना है। अब एक चेन लेंगे और यहाँ पे हमने धागे को कट कर देना है। धागे को हमने पीछे की तरफ को सिक्योर कर लेना है। तो ये देखिए kanha ji की बहुत ही प्यारी सी दो रंगों की ड्रेस जो है बनकर तैयार हो गई है। बहुत आसान है ये बनाना, beginners भी जो है बहुत आसानी से इसको बना सकते हैं। आपको अगर ये घेरा बड़ा लग रहा है तो जहां पर मैंने डबल क्रोशिया स्टिच यूज किया है वहां पे आप half double crochet stitch use कर लें, और जहां पे मैंने ट्रिपल क्रोशिया स्टिच यूज किया है आप वहां पे डबल क्रोशिया स्टिच यूज कर लें। आप भी जरूर एक बार ट्राई करें। वीडियो मेरी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करके आप मुझे बताएं कि आपको kanha ji की ड्रेस की ये वीडियो कैसी लगी। और अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thanks for watching.